राजस्थान में Loan app SCAM पूरी तरह से हुआ खत्म। आखिर इसका कितना बड़ा रीज़न क्या है कि स्कैम एकदम रातों रात ख़त्म हो गया। वहाँ पे अब एक भी फ़ोटो, मैसेज, फ़ोटो माफ कोई भी चीज़ VIRAL नहीं हो पा रही है। सब कुछ ख़त्म हो गया, स्कैम पूरी तरह से ख़त्म हो गया है। कुछ लोगों का ये कहना है, तो आप असली सच्चाई जानना चाहते हो तो ये वीडियो देखो, आपको हर एक सच्चाई मालूम पड़ जाएगी कि भैया आपके यूपी में बंद नहीं हुआ, बिहार में नहीं हुआ, मुंबई में नहीं हुआ, उत्तराखंड में नहीं हुआ, लेकिन राजस्थान में जो है अचानक जो है Loan app SCAM कैसे ख़त्म हो गया पिछले दो दिन से, कल का और आज के मिला के। तो उसकी पूरी सच्चाई क्या है मैंने बता रखी है, वीडियो देख लो, आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी। दोस्तों यहाँ पे आपको नहीं पता, राजस्थान में जितने भी लोगों ने लोन लिया है, Loan app SCAM में फंसे हैं, उनके पास एक भी मैसेज नहीं आ रहा व्हाट्सएप पे और एक भी कोई वीडियो VIRAL नहीं हो रहा, कोई भी aadhar card pan card के साथ छेड़छाड़ नहीं हो रही है, कुछ भी नहीं हो रहा और कॉल्स भी काफ़ी हद तक कम आ रही हैं। एक तरह से स्कैम पूरा ख़त्म हो गया है राजस्थान में। कॉल करते थे वो कम आ रही हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा व्हाट्सएप पे ग्रुप बनाना, aadhar card pan card पे लोन चोर रेपिस्ट वगैरह लिख के VIRAL करना, फ़ोटो माफ़ करके लोगों को भेजना, ये सब होता था, बिल्कुल ख़त्म हो गया है पिछले दो दिन से मैं देख रहा हूँ। और ये मैंने ध्यान नहीं दिया, मेरे पास एमपी से कॉल आया कि सर राजस्थान में हमारे एक फ्रेंड रहते हैं, वो भी स्कैम में फंसे हुए थे सर, उनके पास तो कोई मैसेज VIRAL नहीं हो रहा, हम तो सर हमारे पास, हम तो हमें तो बहुत परेशान करके रख दिया, हमारे कॉन्टैक्ट लिस्ट पे बारह व्हाट्सएप पे मैसेज किए जा रहे हैं, बदतमीजी की जा रहे हैं, हम क्या करें। यार मेरे दिमाग में यार ये दिमाग नहीं घुसी यार कि आखिर ऐसे कैसे हो सकता है यार, होगा तो सबके साथ होगा, बराबर होगा, कॉल जाएगी सबको जाएगी, चाहे वो इंडिया का हो, राजस्थान का हो, कहीं का हो यार, मतलब इंडिया में कहीं भी रह रहा हो। अच्छा फिर राजस्थान से मुझे कुछ कॉलें आई, उन्होंने कहा सर हमारे पास सर कोई मैसेज नहीं आ रहा, हम तो सर बेफिक्र हैं, आराम से आनंद ले रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। अच्छा जिन लोगों ने फ़ोन किया था उनके पास पूर्णतः जानकारी नहीं थी। मैंने पूछा क्यों, बोले सर ये तो हमें नहीं पता, लेकिन हमारे पास हम सुकून से हमारी कॉन्टैक्ट लिस्ट पे किसी भी कॉन्टैक्ट पे कोई मैसेज वगैरह VIRAL नहीं हो रहा है, वो वरना वो लोग बहुत रोज़ कॉल जो है करते थे व्हाट्सअप पे, व्हाट्सअप कॉलिंग है और मैसेज करते थे, हम बहुत फ्री हो गए क्योंकि ये लोग सबसे ज़्यादा व्हाट्सअप पे कॉलिंग करते थे। बोले कि सर स्कैम बिल्कुल ख़त्म हो गया है, ये है वो है। तो मैंने कहा ठीक है यार, मेरा दिमाग नहीं चला यार, मेरा बड़ा दिमाग ख़राब हुआ। अच्छा मैं आपको बताऊं कि मुझे इतना समय नहीं मिलता है कि मैं बाहर क्या चल रहा है मुझे कुछ जानने को मिले। यहाँ पे अब मैं आपको जो चीज़ बताने जा रहा हूँ, देखिए मैं इसको दो लाइन में ख़त्म कर सकता हूँ, भैया ऐसे ऐसे हो रहा है, ऐसे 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 नहीं, मैं आपको पूरा समझाऊंगा अच्छे से ताकि आपको मतलब दिमाग में जितने डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएं। मैं आपको इस वीडियो में बहुत सी चीज़ें क्लियर करूंगा क्योंकि आपके दिमाग में बात आ रही होगी, क्योंकि आप मेरा वीडियो बिहार में बैठ के देख रहे हैं या उत्तराखंड में या यूपी में या आंध्र प्रदेश में या झारखंड में या छत्तीसगढ़ में या त्रिपुरा में या मिजोरम में, किसी भी राज्य में बैठ के मेरा वीडियो देख रहे होंगे तो आप लोग ये सोच रहे होंगे यार हमारे राज्य में ऐसा क्या है, हमारे यहाँ लोन स्कैम क्यों नहीं खत्म हो रहा, रा, राजस्थान में क्यों खत्म हो गया, ऐसा क्या है। तो उसके लिए आपको ये पूरा वीडियो देखना होगा ताकि आपको हर एक बात समझ में आ सकी। तो एक काम कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, मैं आपको बताऊं, राजस्थान में जो ये चीज़ें निकल के आ रही हैं कोई बड़ी चीज़ नहीं है, बहुत छोटी सी चीज़ मैं आपको बताऊंगा जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है, लेकिन लोगों को समझने में दिक्कत आ रही है क्योंकि वो सोशल मीडिया या न्यूज़ से जुड़े हुए नहीं है तो उनको कोई जानकारी नहीं है। देखिए वहाँ पे क्या है, वहाँ पे हाल ही में कोई मतलब कोई मर्डर वगैरह हो गया है, कुछ कांड हो गया है, ठीक है, जिसमें हिंदू मुस्लिम का कोई चक्कर है, उदयपुर उदयपुर का कोई कांड है, आप डालना राजस्थान उदयपुर न्यूज़ या rajasthan internet गूगल पे डालना तो आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी। उदयपुर में कुछ मोमडन ने किसी हिंदू का कुछ पता नहीं मर्डर वगैरह कर दिया, किसी बात को लेके कुछ था ऐसा, तो उसके लेके वहाँ की सरकार ने कोई भी वीडियो VIRAL ना हो जाए, कोई गलत मैसेज VIRAL ना हो जाए, लोगों को भड़काने के लिए संदेश VIRAL करते हैं ना लोग, वीडियो VIRAL करते हैं ना, तो इस तरह की चीज़ें VIRAL ना हो, तो वहाँ की जो सरकार है राजस्थान की, उन्होंने पूरा इंटरनेट ही बंद कर दिया। अब आप इतनी सी बात से समझ गए होगे, इंटरनेट बंद कर दिया तो यार फिर तो कोई मतलब ही नहीं बनता है कि इंटरनेट बंद हो गया तो, तो फिर कुछ चीज़ VIRAL ही नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए क्या है कि वहाँ के जो जितने भी लोग स्कैम में फंसे हुए हैं, तो वहाँ पे जो रिकवरी एजेंट हैं, रिकवरी एजेंट उनको ना कोई मैसेज कर पा रहे हैं, मतलब कर क्या, वो कर तो पा रहे हैं लेकिन वो रिसीव ही नहीं कर पा रहे, इंटरनेट ही नहीं चल रहा है भाई। जो लोग फंसे हुए हैं Loan app SCAM में, राजस्थान में जितने भी लोग हैं उनका इंटरनेट ही नहीं चल रहा है। जो रिकवरी एजेंट हैं, ठीक है, जो राजस्थान में बैठे हुए हैं वो तो किसी को कुछ भेज नहीं पा रहे हैं, और जो बाहर बैठे हैं दूसरे स्टेट में और जो राजस्थान में लोगों को भेज रहे हैं मैसेज वगैरह या व्हाट्सएप पे, वो इसलिए नहीं पहुंच पा रहे हैं क्योंकि भाई इंटरनेट प्रॉपर तरीके से बंद कर दिया गया है। तो जब इंटरनेट बंद है तो कोई चीज़ पहुंचेगी ही नहीं। तो वहाँ पे दो दिन से, कल 28 तारीख और आज 29 तारीख, दो दिन से आदमी बंदा जो पीड़ित है ना, बड़ा सुकून से बैठा है कि भाई हो Loan app SCAM खत्म हो गया। अब जिसको जानकारी है कि यहाँ ऐसा था कांड हो गया उदयपुर में, इस वजह से इंटरनेट बंद है, तो उसको तो बात पूरी समझ में आ गई है, भाई स्कैम कहाँ खत्म हो गया, ये तो इंटरनेट बंद कर दिया है, इंटरनेट का पूरा खेल है। तो ये भी मुझे एक बात अच्छी लगी, अगर एक दो दिन के लिए पूरे भारत देश में इंटरनेट बंद कर दिया जाए, हाँ नुकसान तो बहुत होगा, ये तो बात तय है, लेकिन Loan app SCAM वाले जो लोग हैं ना, उनको कहीं ना कहीं कुछ हद तक का सुकून मिल जाएगा कि हाँ कोई चीज़ VIRAL ही नहीं हो पाएगी, ये लोग सिर्फ हाँ कॉलिंग कर पाएंगे सिर्फ।
सिर्फ कॉलिंग ही कर पाएंगे और कुछ नहीं कर पाएंगे। और कॉलिंग करके भी क्या कर लेंगे, कॉलिंग पे से गाली गलौज करेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन जो चीज़ होती है ना, हमारे फ़ोटो को VIRAL करना, आधार कार्ड को मॉर्फ करना या आधार कार्ड पे गाली गलौज लिखना, फ़ोटो मॉर्फ करना, अरे दुनिया भर का जो करते हैं ये व्हाट्सएप पे VIRAL करना, ये करना, उससे ज़्यादा तकलीफ होती है। कॉल करके तो गाली दे पाएंगे, इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं कर पाएंगे ना, चलो उसको तो हम बर्दाश्त कर लेंगे। लेकिन जो एक डर होता है ना, हमारे किसी चेहरे को काट के किसी गंदे फोटो में लगा के VIRAL कर रहा है, वो सब खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो राजस्थान में जो ये घटना हुई है, कुछ भी हुआ है हमें नहीं पता क्या हुआ, लेकिन घटना हुई है। आप गूगल पे डालिएगा rajasthan news, उदयपुर न्यूज़, भाई साहब आपको भर भर के न्यूज़ मिल जाएगी कि आखिर वहाँ पे क्या कांड हो गया है। वो उसकी वीडियो VIRAL हुई है, किसी बंदे ने किसी को मारा, उसका वीडियो VIRAL हो गई है, और जिसको लेके पूरे राजस्थान में आक्रोश है। वहाँ पे कहीं कोई दंगा ना भड़क जाए, कोई गलत हरकत ना हो जाए, गलत एक्टिविटी ना हो जाए, पुलिस चप्पे चप्पे पे नज़र बनाई हुई है। तो इसलिए मैंने भी दो दिन से ये नोटिस किया कि मेरे पास राजस्थान से कोई कॉल नहीं आ रही। मतलब राजस्थान से मेरे पास कोई ना कोई जयपुर से या बाड़मेर से कोई ना कोई मेरे पास कॉल आती रहती थी कि सर मेरा ये हो गया, मेरा वो हो गया, ऐसा हो गया, वैसा हो गया। तो ये है पूरी चीज़, आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, आप अच्छे समझ गए होंगे। वहाँ पे इंटरनेट ही बंद हो गया, राजस्थान में कहीं भी इंटरनेट नहीं चल रहा है। आप ये बात समझ लो कि बिल्कुल जितने भी लोग फंसे हैं वो जितने दिन तक इंटरनेट बंद रहेगा उतने दिन तक सुकून में रहेंगे। बस कॉल तो करेंगे वो लोग, आप करेंगे तो कॉल ही करेंगे, कोई भी चीज़ वो मतलब जो है कितना ही भेजते रहें, सामने वाला बंदा इंटरनेट खोल ही नहीं पाएगा। जब खोलेगा नहीं तो उसे कुछ मिलेगा नहीं। हाँ, जब इंटरनेट चालू होगा, जैसे व्हाट्सअप पे जो चीज़ें भेज रहे हैं रिकवरी एजेंट बाहर से, जब इंटरनेट चालू होगा, हाँ तब उनका व्हाट्सअप भर भर के आएगा, तब तो आएगा, लेकिन स्कैम नहीं ख़त्म हुआ है। यहाँ पे इंटरनेट बंद हुआ है, इसकी वजह से ये सारा चीज़ें हो रही हैं। तो अब आपको मैं ये बता दूं कि ये जितने भी रिकवरी एजेंट हैं ये बहुत परेशान हो गए हैं, दो दिन से परेशान हैं, क्योंकि ये जो राजस्थान के जितने भी लोग हैं, जितने भी पीड़ित हैं, वो लोग सुकून में जी रहे हैं, क्योंकि उनके पास कोई मैसेज नहीं आ रहा है VIRAL कर रहा है, ना कोई फोटो आ रहा है, ना कुछ भी आ रहा है। हाँ, कॉल वगैरह आ रही है, जैसा कि मैंने बोला शुरुआत में वीडियो के कि एक आध कॉल ही आ रही है, वो भी इसलिए आ रही है क्योंकि उनकी कॉन्टैक्ट लिस्ट उनके पास किसी किसी के पास सेव है, क्योंकि ये कॉन्टैक्ट लिस्ट भी ऑनलाइन निकालते हैं सिस्टम से। मतलब अब इंटरनेट बंद है, जैसे राजस्थान में कुछ सिक्योरिटी एजेंट भेजे हैं, उन्हें कॉल करनी है, ठीक है, लोगों के लिए। अब वहाँ पे इंटरनेट ही बंद हो गया, बताइए कंप्यूटर चल नहीं रहा है तो वो कॉन्टैक्ट लिस्ट कैसे निकालें ऑनलाइन? सारे काम ऑनलाइन है, ऑनलाइन निकालते हैं। अब जिनके पास ऑफलाइन डाउनलोड है एक्सेल फाइल में या कंप्यूटर के किसी पीडीएफ फाइल में या कुछ भी किसी एसडी कार्ड में या फ़ोन में, तो वो तो कॉल कर पा रहे हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ऑनलाइन की ज़रूरत पड़ जाती है, इंटरनेट की ज़रूरत पड़ जाती है, वो पूर्णतः नहीं हो पा रहा है। सौ में से पहले अस्सी परसेंट नब्बे परसेंट तक का ये परेशान करते थे, अभी बीस परसेंट ही परेशान कर पा रहे हैं। तो इंटरनेट बंद होने से ये फ़ायदा मिला है। और यहाँ पे जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं, दूसरे राज्यों के लोग, चाहे उड़ीसा के हों, यूपी के हों, बिहार के हों, कहीं के भी हों, आपको गलत जानकारी दी जा रही है। बहुत से लोगों ने मुझे कमेंट भी किया, मेल भी किया कि सर राजस्थान में तो उसका पूरा ख़त्म हो गया, वहाँ की सरकार ने बहुत बड़ा एक्शन लिया। मुझसे तो एक तक ने ये कह दिया था कि वहाँ की सरकार बहुत बढ़िया, वहाँ पे तो उन्होंने रातों रात पूरा ख़त्म कर दिया। अरे भाई, वहाँ पे इंटरनेट बंद हो गया है। अब इंटरनेट बंद हो गया है तो वहाँ पे जितने लोग बैठे हैं उनके पास कोई मैसेज ही नहीं पहुँच रहा है। भेजने वाले तो भेज रहे हैं, अगर मैं किसी को मैसेज भेजूंगा और राजस्थान का रहने वाला बंदा है तो मेरी तरफ से तो मैसेज चला जाएगा, लेकिन उसके पास जब तक नहीं पहुंचेगा भाई, जब तक का वो अपना इंटरनेट नहीं खोलेगा। इंटरनेट नहीं खोलेगा मतलब इंटरनेट चल ही नहीं रहा है, तो वहाँ पे क्या खोलेगा वो, मैसेज खट्टे हो रहे हैं। अब यह है कि हाँ, तीन दिन चार दिन जो भी इंटरनेट बंद रहेगा, ज़्यादा दिन तो बंद नहीं रहेगा जब तक का ये थोड़ा ये उफान में चल रहा है मामला। उसके बाद जब इंटरनेट खुलेगा तब इकट्ठे धड़ाम से मैसेज गिरेंगे, तब टेंशनें बढ़ेंगी। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, मैं आपको ये बताऊंगा। जब अगर ऐसा होता है धड़ाम से तीन दिन चार दिन इकट्ठे धड़ाम से मैसेज करेंगे कि फोटो VIRAL कर रहा है, ये कर रहा है, वैसा वैसा दुनिया भर का, क्योंकि रोज़ रोज़ किस्तों में चीज़ें मिल रही हैं तो यार दिक्कत नहीं हो रही है, और रोज़ आपको एकदम में इकट्ठी चीज़ मिल जाए तो यार बड़ा दिक्कत होगा। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल पेशेंस से काम लेना है, बिल्कुल आपको अपनी हिम्मत नहीं उखाड़नी है, बिल्कुल शांत रहिए, बिल्कुल नॉर्मल लेके चलिए। चाहे एक दिन में एक हज़ार मैसेज करें, एक दिन में एक मैसेज करें, आपको नॉर्मल रहना है, आपको किसी प्रकार की प्रतिक्रिया नहीं देनी है। क्योंकि राजस्थान में अभी ये प्रॉब्लम चल रही है जिस वजह से इंटरनेट बंद है, अब बहुत से लोगों का नुकसान भी हो रहा है, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे मैं लोन स्कैम को लेके बात जोड़ के बता रहा हूँ, क्योंकि कुछ लोगों ने ये बात जो मुझे बोली है तो उनको मैं क्लियर करने के लिए बोल पा रहा हूँ। और भैया राजस्थान में मैं आपको बताऊँ, अगर आपके कोई दोस्त रहते हैं तो देखो ये वीडियो तो वो देख नहीं पाएंगे, क्योंकि आप उन्हें लिंक भेजोगे और वहाँ पे इंटरनेट ही बंद है तो मेरा वीडियो भी वो लोग नहीं, नहीं देख पाएंगे। तो आप उनको फ़ोन करके बता दीजिएगा कि भाई ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है, ये चीज़ है, इसलिए इंटरनेट नहीं चल रहा है, इसलिए जो है वहाँ पे स्कैम पूरा जो है अभी कुछ दिनों के लिए ख़त्म हो गया, लेकिन प्रॉपर जो है बना हुआ स्कैम बना हुआ है, इंटरनेट की वजह से हो रहा है जो कुछ हो रहा है। इस तरह से उन्हें समझा देना जो मैंने आपको समझाया है। और यहाँ पे जब भी आपको मैं बताऊं, राजस्थान वाले एक बात ध्यान रखें, जब भी मेरा ये वीडियो देखें, <clears throat> ये जो कुछ हुआ इंटरनेट की वजह से हुआ है, आप बिल्कुल डरिए नहीं, घबराइए नहीं। अगर इकट्ठा आपके ऊपर कोई भी मैसेज आ रहा है व्हाट्सएप पे, कुछ भी आ रहा है, बिल्कुल ध्यान मत देना, क्योंकि मुझे मालूम है कि इकट्ठा मैसेज हो रहा है, कॉल भी कर रहे होंगे वो लोग बहुत परेशान हैं। तो कॉन्टैक्ट इस पर वो लोग कॉल करेंगे, तो कॉन्टैक्ट इस पर कॉल करेंगे, ज़्यादा में ज़्यादा दस लोगों का करेंगे, बीस को, पच्चीस को, तीस को, चालीस को, इससे ज़्यादा कॉल नहीं करेंगे। उनकी कोई औकात नहीं है कॉल कर पाए। कॉल पे सिर्फ गाली गलौज कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा तकलीफ को होती है कोई फ़ोटो VIRAL करना। अब फ़ोटो VIRAL करने का झाड़ी खत्म हो गया पूरा, क्योंकि भैया इंटरनेट ही नहीं चल रहा है और सारा काम इंटरनेट का है, यहाँ पे इंटरनेट ही नहीं चल रहा है तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो आपको यहाँ प्रॉब्लम कुछ भी नहीं होगी। अगर कोई कॉल करता भी है तो आप जवाब दे भी सकते हो कि भैया यहाँ पे इंटरनेट ही नहीं चल रहा है। खैर अब राजस्थान वालों को मैसेज तो दे रहा हूँ, वो तो पहुँच नहीं पाएगा, क्योंकि जब इंटरनेट चलेगा उसके बाद ही पहुँचेगा, तो इस मैसेज का मतलब ही नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे ये है पूरा माजरा।
इंटरनेट की पूरी प्रॉब्लम है, इंटरनेट नहीं चल रहा है, आप समझ गए होंगे। तो यहाँ पे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, किसी भी फर्जी लोन ऐप पे डरना नहीं है, घबराना नहीं है। आपको कोई दोस्त राजस्थान में रहता है, मेरे कुछ पीड़ित थे, मैंने कॉल करके पता भी किया कि तो बोले सर हाँ यहाँ पे लोन का जो मैटर है इसीलिए बंद हो गया कुछ दिनों के लिए, हमारे पास भी कॉल्स नहीं आ रही हैं, वो मैसेज नहीं आ रहे हैं व्हाट्सअप पे, क्योंकि भाई यहाँ पे कुछ मैटर ऐसा हो गया उदयपुर में, इस वजह से इंटरनेट बंद कर दिया यहाँ की सरकार ने। और ये अभी आज दूसरा दिन है मेरे ख्याल से बंद होने का, 28 और 29 होता है कल भी रहे ना रहे वो तो कल मालूम पड़ेगा। तो इस वजह से वहाँ पे जो है किसी के पास कोई मैसेज नहीं पहुँच पा रहा है, कोई मैसेज VIRAL नहीं हो पा रहा है, कोई फोटो VIRAL नहीं हो पा रहा है, वरना ये लोग धज्जियाँ उड़ा देते तब तक का, ठीक है। तो मुझे लगता है कि जो इन्फॉर्मेशन आप मैंने आपको दी है आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर अच्छे समझ में आ गई है तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके जरूर बताना ऐसी कौन सी लोन ऐप है जो आपको प्रताड़ित करे, परेशान करे, उसको ना बताना, मैं उसको पूरा एक्सपोज करूंगा। और साइबर क्राइम में कंप्लेंट जरूर कराएं, बहुत जरूरी है। अगर आपने अभी तक साइबर क्राइम में कंप्लेंट नहीं कराई है तो आप तुरंत जाकर साइबर क्राइम में कंप्लेंट कराइए, ताकि आप सबूत के तौर पे अपने लोगों को समझा सके कि भैया मैंने कंप्लेंट कर दिया, आप ये देखो सबूत है मेरे पास, मैंने कंप्लेंट कर रखी है, ताकि आपकी बात सामने वाला समझ सके, आपके कॉन्टैक्ट्स वाले समझ सकें। और अगर मुझसे बात करना चाहते हैं तो कॉल मी फोर से आप इस तरह से मुझसे बात कर सकते हैं। ये है पूरा कॉल मी फोर ऐप का प्रोसेस, इस तरह से आप मुझसे बात डायरेक्टली कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो लंबा हो रहा है, जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। आप मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, सत्यमेव जयते।